हाई गाईज, आजके वीडियो में मैं शेयर करूंगी कि मैं क्विक्ली आजकल कैसे रेडी हो रहे हूं क्योंकि आजकल तो मैं कैमने में वीडियो बना रही हूं मुझे थोड़ा बहुत रेडी होना पड़ता है सो रिसेंटली मुझे कुछ-कुछ प्रोडाक्स यहां पे पियार में मिले थे तो आई थाउट कि चलो एक मेकप लुक क्रियेट करते हैं तो पहले मैंने मौशराइजर लगाया फिर मैंने स्ट्रोब क्रीम लगाया फिर फाउंडेशन और कंसीलर को साथ में लगा के ब्लेंड कर दिया इससे क्या होता है ना बहुत ज़ादा मुझे प्रोडाक्स के उपर एक लेयर नहीं होते हैं और हमारा बेस भी अच्छा लगता है तो बहुत ज़ादा ब्लेंड किया बहुत ज़ादा अगेन यहां पे मैंने थोड़ा सा लिया लूस पाउडर सो दाट की मेरे अंडर आइस सेट हो जाए एंड उसमें कुछ भी क्रीस ना लिखे हलका सा ब्राउन कलर का क्रीम कांटॉर लिया अरे अरे यहां पे तो कुछ लग गया अच्छा, तो क्या बतारी थी, मैं हां क्रीब क्राउं टोर लिया, एंड हलका सा अपने नूस के अराउं लगा लिया, ठीक है, उसके बाद ना, ब्यूटी ग्लेस्ट के पैलेट से ब्राउन कलर का एशेडो लेके अपने आइब्रोस बना लिये, ब्लेट से ब्लेंड कर लिया, अब हलका सा कोरल टाइब का एक शेड लिया, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया, अब यह वाली जो स्टेप होती है जिसमें हम लोग बहुत देखो, यह वाली जो आईलाश कर ले ने, यह मेरे घर में सालों से पड़ी थी, कभी उतना ध्यान अब ही देखो, इसको लगाने के बाद आपको ना कभी भी फॉल्स लगाने नहीं पड़ेंगे, मतलब फॉल्स लैशेज, अब देखो कितने अच्छे लाशेज लग रहे हैं मेरे, अब यह स्टेप तो मैं कभी नहीं भूलती, चोलो, लीप एंड जिट अपके पास नहीं ह उससे क्या होगा, जो एक्सेस प्रोडेक्टर ना वो एब्सॉब हो जाएंगे, हाइलाइट करेंगे नूस को एंड इनर कॉर्नर को, इससे ना इक्तम लगता है कि आपने बहुत जादा मेकप किया है, बट किया नहीं है, तो तम सारी लिपस्टिक को एक्सेस जो लिपस्ट नहीं होई है, तो अभी इससे ब्यूटी, क्या बोलता है इसको, अरे सेटिंग स्प्रे, हाँ, सेटिंग स्प्रे लगाएंगे, लिपस्टिक थोड़ी से बाहर निकल गई थी, सेटिंग स्प्रे सेना सब कुछ सेट हो जाता, चलो बाई, बाई, बाई,